का Understanding Self का role of community. Role of community में क्या आएगा, देखो, अ, कम्युनिटी से आपका क्या रोल है इसमें। अ, इससे पहले का जो लेक्चर था उसमें हमने क्या किया था, रोल ऑफ फैमिली के बारे में, ठीक है। मनुष्य की नवनिर्माण वाली सोच को एक बहुमूल्य उपका-, अ, उपहार के रूप में माना गया है, ठीक है। दूस-, अ, दूसरे शब्दों में, दूसरे शब्दों में मनुष्य को अन्य प्राणियों से सर्वश्रेष्ठ माना गया है। देखो मनुष्य क्या है, एक ऐसा प्राणी है जिसमें कुछ ना कुछ खूबियां जरूर हैं, ठीक है। दूसरे शब्दों में मनुष्य के को अन्य प्राणियों से सर्वश्रेष्ठ माना इसलिए गया है क्योंकि उसको जो भी कार्य दें, ठीक है, वो कर देते हैं। अगर वो, अ, गलत करता भी है, सही भी करता है कार्य को, ठीक है। यहाँ पर लिखा है हमने कि मनुष्य को अन्य प्राणियों से सर्वश्रेष्ठ माना गया है क्योंकि वह सही और गलत में फर्क ढूंढ लेता है, ठीक है। कुछ भी सही या गलत जो भी होगा उसमें हम फर्क ढूंढ सकते हैं। ऐसा नहीं कि जो बंदा गलत कर रहा है उसको गलत करने देंगे, उसको हम रोक भी सकते हैं कि भाई ऐसा मत कर। खुशहाल जीवन, खुशहाल जीवन, अ, जीने के लिए नई खोज तथा नई शर्तों की आवश्यकता होती है, ठीक है। कुछ भी आप नया कर रहे हो तो उसके लिए नया जीवन जीने के लिए आपके पास नई शक्तियां, आवश्यकताएं की आवश्यकता आपको होती है, ठीक है। अब देखो, अ, यद्यपि व्यक्ति की समूह तथा संस्कृतियां, कल्पनाएं तथा सोच में भिन्नता होती है। अब सबकी अपनी अपनी सोच है, किसी व्यक्ति की कुछ सोच होगी, किसी की कुछ सोच होगी, संस्कृति से सांस्कृतिक जो कल्पनाएं हैं उनके बारे में अलग सोच होगी, परंतु उनमें मूल्यों, मूल्य जो खुशहाल जीवन प्रदान करते हैं सभी के प्रति समानता होती है, ठीक है। जो भी खुशहाल जीवन हम प्रदान करते हैं उसमें क्या है, सभी के प्रति हमारी समानता होती है। अतः यह मूल्य है भौ-, अ, भौतिक मूल्य, सामाजिक मूल्य, सौंदर्यात्मक, सौंदर्यात्मक मूल्य, मौलिक सॉरी नैतिक तथा न्यायिक मूल्य, आध्यात्मिक मूल्य, मानवीय मूल्य, ये सारे मूल्य जो हैं इसके अंडर आएंगे, ठीक है। जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं उनके लिए यहाँ पर है, अगर किसी को चाहिए होगा तो पीडीएफ वो ले सकते हैं। फिर भी हम, मैं बता दूं, the most valuable God gift of human being is that they can have creativity thinking. In other words, human beings are superior to any other creature on the, on this earth. Therefore, because they can differentiate between right and wrong, the re-, real-, uh, realization of go, uh, good life also demands the creation and condition, although the groups in the, uh, values and culture, ठीक है, differs with each other in terms of their dreams and thinking, but there is a large measure of common com-, uh, community with respect to the values which cons-, uh, constitute happy and good life. So the values are material value, social value, aesthetic value, moral value, ethic value, spiritual value and human value, ठीक है। जिसको हिंदी में समझ आ गया इंग्लिश में वो आराम से लिख सकते हैं। तो ये थी हमारी यूनिट वन, ठीक है, जिसमें हमने ये सारा कुछ डिस्कस किया।
देखो इसमें हमारा थोड़ा सा छूट गया था नेचर ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस के बारे में। तो सेल्फ बिलीफ, आपके अंदर क्या एक सेल्फ बिलीफ होना चाहिए, किसी भी कार्य को करने के लिए सेल्फ बिलीफ होना चाहिए। सेल्फ लव, आप में अपने प्रति प्यार तो होना चाहिए, दूसरों के प्रति भी प्यार होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट आएगा इसमें हैप्पीनेस। हैप्पीनेस से आप समझ सकते हो, आप खुद तो खुश रहो, दूसरों को भी खुश रखो। कंफर्ट इन देमसेल्फ, खुद में भी कंफर्ट करो, दूसरों को भी क्या है कंफर्ट रहने दो, ठीक है। अब सेल्फ कॉन्फिडेंस का जो नेचर है वो सारा आपके ऊपर आएगा। बच्चों को भी आपने सिखाना फेयरलेसनेस, आपके अंदर डर तो बिल्कुल होना ही नहीं चाहिए, ठीक है। एक्सपेरिमेंट, कुछ भी आप काम करो उसमें पहले एक्सपेरिमेंट तो होगा ही होगा, ठीक है। एक्सपेरिमेंट के बिना कोई काम नहीं होता। सेल्फ एश्योरिंग, सेल्फ एश्योरिंग यानी कि आपकी जो भी सेल्फ एक्टिविटीज़ हैं उनको कैसे आप दूसरों के सामने प्रकट कर सकते हो, वो सारा इसमें आएगा। Sociable, social, sociable, competitive, hard working, hard working के बाद एम्बिशियस, डिटरमाइंड, पॉजिटिव, ठीक है। ये अगर आप पाँच छः पॉइंट भी आप एक्सप्लेन कर दो तो आपके लिए काफ़ी है। नेक्स्ट है इसमें characteristics of important and importance of self confidence. यहाँ पर आएगा पॉइस, यानी कि संतुलन और आगे की ओर अग्रसर होना, ठीक है। एक तो आप में कॉन्फिडेंस होना चाहिए, आप अगर बेटर फील कर रहे हो तो आगे आप जा सकते हो, कोई भी काम करोगे आप सबसे पहले जाओगे, ठीक है। आई कॉन्टैक्ट आपका सही होना चाहिए, फॉर्म फेयरनेस नहीं होनी चाहिए इसमें, ठीक है। यहाँ पर फेयर करना, फेयरनेस आप में नहीं होनी चाहिए। अपीयरेंस यानी कि आपको अपीयर होने की आदत उसमें होनी चाहिए। स्टैंड अप फॉर अदर, दूसरों के लिए आपको क्या है स्टैंड अप होना पड़ेगा। जैसे कोई अगर बड़ा व्यक्ति आता है, ठीक है, तो उसके सामने आपको खड़ना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप बैठे हैं, आप उस आपके चेयर है, आप बैठे हैं और उसको ना पूछा ना कुछ, वो बेचारा खड़ा रहा, ठीक है। डू व्हाट इज़ राइट, वही कार्य करो जो सही है, ठीक है। तो ये था हमारा फर्स्ट यूनिट का कुछ टॉपिक। अब नेक्स्ट यूनिट में हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो अच्छी लगी प्लीज लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और किसी को अगर फर्स्ट यूनिट या सेकंड यूनिट की पीडीएफ चाहिए तो nine eight one six seven nine eight one six seven one eight zero seven six पर वो मुझसे पीडीएफ प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। पीडीएफ उनको प्रोवाइड हो जाएगी। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।